हेलो गाइस, नमस्कार। मैं हूँ प्रीति और Nutriveggies चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं बहुत ही सिंपल सी एक रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसके बिना सुबह सुबह हम फ्रेश नहीं होते, आँख नहीं खुलती। तो आज मैं मसाला चाय की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, घर घर में बनने वाली चाय की रेसिपी। चाय तो सब बनाते हैं पर परफेक्ट तरीके से नहीं। आप परफेक्ट जब तक चाय नहीं बनाएंगे तब तक चाय का मज़ा नहीं आएगा। और इस तरीके से खास चाय, चुकड़ी की चाय, तो आज मैं इसी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इस तरीके से एक बार चाय ज़रूर पी करके देखना, ज़रूर ट्राई करना। और वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक कर देना और चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया है मैंने चाय के लिए मसाला। सबसे पहले चाय में डालने वाले मसाले को तैयार करते हैं। तो तीन कप चाय बनानी है मुझे। मैंने तीन छोटी इलायची, हरी वाली इलायची ली है, दो लौंग और एक इंच का टुकड़ा अदरक का और एक चम्मच सौंफ। आप चाहे तो ठंडी के दिन में दो काली मिर्च भी डाल सकते हो। तो अदरक को कूट लेंगे और इलायची को भी हमें कूटना है। तो सबसे पहले मैंने अदरक को कूट लिया है और निकाल लिया है। अब इलायची को भी कूट लेंगे, लौंग और सौंफ को ऐसे ही डालूंगी मैं। तो मसाले यहाँ पर तैयार है। चाय बनाने के लिए एक सॉसपेन लेंगे और उसमें डाल लेंगे दो कप पानी। तीन कप चाय, आप चार कप का मेजरमेंट लेते हैं तो तीन कप चाय बिल्कुल परफेक्ट तैयार होगी। एक कप पानी या दूध ज़्यादा रखना। आप चाहो तो सिर्फ दूध में भी चाय बना सकते हो। तो दो कप मैंने पानी लिया है। अब एक दूसरा बर्तन लिया है, उसमें डालेंगे दो कप दूध। तो पहले दूध को गर्म करके हमें अलग से ढक करके रखना है। इसलिए मैं बोल रही हूँ कि चाय परफेक्ट तरीके से हर घर में नहीं बनती, तो परफेक्ट तरीका ये है, इस तरीके से बनाना। अब दूध गर्म करने के लिए मैंने चूल्हे पर डाल दिया है। दूध गर्म हो जाए तो दूसरे चूल्हे पर डाल करके ढक देंगे। अब यहाँ पर पानी वाला सॉसपेन मैंने डाला है। गैस का फ्लेम फास्ट रखेंगे और इसमें डाल देंगे सारे मसाले। पहले हम मसाले को, चीनी को एक साथ उबालेंगे, तभी परफेक्ट चाय बनेगी। अब चला देते हैं एक बार करची से और इसमें डाल देते हैं चाय की पत्ती। चाय की पत्ती जो आप इस्तेमाल करते हैं नॉर्मल, उसे आप यूज कर सकते हैं। तो मैंने एक चम्मच, जो चम्मच दिखाया है उससे एक चम्मच डाला है और चाय को चला दिए है। और गैस का फ्लेम फास्ट रखें या फिर मीडियम रखें। मीडियम फास्ट गैस पर इसे अच्छे से चार से पाँच मिनट उबालें और इसी बीच डाल देंगे चीनी। और चीनी के साथ मसाले चीनी सबको उबालेंगे। चीनी को दूध डालने के बाद में हम डालते हैं तो चाय पतली हो जाती है या फिर काली हो जाएगी, चाय परफेक्ट गाढ़ी और टेस्टी नहीं बन पाएगी। तो इस तरीके से आप चाय बनाएं।
अच्छे से पत्ती, चीनी, अदरक सारे मसाले के साथ अच्छे से पानी को उबलने देंगे। जब पाँच मिनट अच्छे से उबल जाए, फ्लेवर आ जाए तो दूध को डाल दे और गर्म दूध ही डालना। इसका रीज़न ये है कि दूध डालने के बाद में हम चीनी डालते हैं तो चाय पतली हो जाती है। और दूध डाल लें और करची से इसे घोटते रहे, जितना भी झाग बनता है इसे बनने ना दे, अंदर ही घोट दे। इससे क्या होगा, चाय गाढ़ी बनेगी और tapri के जैसा जो गाढ़ी वाली चाय होती है परफेक्ट बनेगा। चाय को उबलने देते हैं और ये जो चूल्हा है इसे ऑन करके रखा हुआ है मैंने। मिट्टी का एक गिलास लिया है, चुकड़ी ली है। गैस का फ्लेम फास्ट करके अच्छे से चारों तरफ घुमा घुमा करके इसे गर्म करेंगे। चाय तो आप बहुत पिए होंगे, पर इस तरीके से एक बार चाय बना करके घर में पी के देखना। ढाबा, रेस्टोरेंट या फिर tapri पर भी इतनी अच्छी चाय नहीं मिलेगी जैसा कि हम घर में बनाते हैं। तो चारों तरफ से पलट करके इसे गर्म कर लिया है। अब चाय की तरफ चलते हैं, चाय को देखते हैं। और धीमे आंच पर मैंने चाय को छोड़ दिया था। दो मिनट लगभग हो रहे हैं, तब तक मिट्टी का बर्तन गर्म हुआ, दो मिनट और पक गया। बस गैस का फ्लेम ऑफ करेंगे और चाय को हम छान लेंगे। अब होगा बहुत ही बढ़िया सी एक मैजिक, आप देखते रहिए, वीडियो पूरा देखेंगे तभी पता चलेगा। तो इस तरीके से हम मिट्टी के चुकड़ी में गिलास में चाय छान लेंगे और जो प्लेट में गिर रहा है वो तो और ज़्यादा टेस्टी है। छानने के बाद में जब झाग नॉर्मल होता है फिर प्लेट की चाय को इस कप में डाल लें। इस तरीके से आप एक बार चाय ज़रूर ट्राई करें और साथ में समोसे हो, चिप्स हो तो और ज़्यादा मज़ा आता है। तो चाय में चीनी, पत्ती, दूध इकट्ठे डाल करके हम चाय को बनने के लिए चढ़ा देते हैं। कभी काली बन जाती है, कभी पतली बन जाती है, चाय परफेक्ट नहीं बनता। इस तरीके से एक बार आप चाय ज़रूर बनाएं। सुबह की मॉर्निंग चाय मिल जाए तो दिन भर खुश खुश बीतता है। तो इस तरीके से चाय बनाइएगा और वीडियो अच्छी लगती है तो एक कमेंट तो ज़रूर दीजिएगा। नमस्कार।